राधा वल्लभ श्री हरिवंश। आज के पहले मुझे वीडियो बनाते हुए इतनी खुशी नहीं हुई क्योंकि मेरे एक सब्सक्राइबर का कमेंट ही ऐसा आया। उनका कमेंट प्रश्न में कहना ये था कि उन्होंने नॉन वेज यानी कि मांसाहार पूरी तरह से खाना बंद कर दिया है और अब वो प्रायश्चित करना चाहती हैं। तो कैसे प्रायश्चित करें? कंठी धारण करना चाहती हैं, लड्डू गोपाल की सेवा विराजमान करना चाहती हैं, तो क्या कैसे नियम हैं? साथ ही साथ जो उन्हें बहुत ज़्यादा परेशानी आ रही है कि रिश्तेदारों के यहाँ अगर जाना होता है तो ज़बरदस्ती खिलाने की कोशिश करते हैं और ताने भी देते हैं कि पहले तो खाती थी, अब नौटंकी कर रही है, जो है पंडिताइन बन रही है। तो कैसे रिश्तेदारों से निपटा जाए, कंठी, लड्डू गोपाल और प्रायश्चित के विषय के साथ और भी बहुत कुछ है इस वीडियो में आपकी जानकारी के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न प्रायश्चित के बारे में, जो अब तक नॉनवेज या मांसाहार का सेवन किया उन पापों से मुक्ति कैसे हो? क्योंकि जैसे कि आप सभी जानते हैं गरुड़ पुराण में जो है सारी चीज़ें बताई गई, कौन से पाप का कौन सा दंड है। और कलयुग में आप मतलब प्रत्यक्ष में भी देखें ना कि कई लोग जैसे एक्सीडेंट हुआ ककड़ी की तरह छिल जाते हैं, या फिर हाथ पाँव कट के बचते नहीं हैं, या फिर गाड़ी में यूं ही जल जाते हैं, मतलब जैसे कि मांस को भूना गया, मतलब जिंदा जलाया गया जानवरों को, वैसे जो है आदमी पूरी गाड़ी भस्म हो जाती है तो जल जाते हैं जिंदा। लकवा की परेशानी, कहीं कोई बीमारी, तो मतलब हर एक जो आपने कष्ट जानवरों को दिया है, काटा है, पीड़ा दी है, वो उसका दंड भगवान देते ज़रूर हैं। ठीक है, लोग यूं ही मजाक में ले लेते हैं, लेकिन हर एक चीज़ का दंड मिलता है। जब मिलता है तो फिर लोग कहते हैं कि हम पूजा कर रहे हैं लेकिन भगवान फल नहीं दे रहे, तो जो आपने पाप किया था उसका क्या? तो इन्हीं पापों से मुक्ति के लिए जो है क्या करना चाहिए? तो देखिए, जिस दिन से आप ये सोच लेते हैं ना कि मैंने बुरा कर्म किया है और अब मैं नहीं करूँगा, उस दिन से आपका प्रायश्चित भी हो जाता है। भगवान जो है आपकी भक्ति स्वीकार करने लगते हैं। ठीक है, पश्चाताप ही जो है आपका प्रायश्चित हो जाता है। आपको बस एक बार भगवान से प्रार्थना करनी होती है कि हे भगवान मैं आपकी शरण में हूँ, ऐसा ही आप करिएगा, ठीक है ना, कि हे भगवान मैं आपकी शरण में हूँ और अब तक मैंने जो बुरे काम किए, बुरे कर्म किए, उन सभी का मैं त्याग करता हूँ या करती हूँ, मांसाहार खाने का त्याग करती हूँ और आप मुझे बल प्रदान करें, मैं आपको गुरु मानती हूँ या मानता हूँ और आपका नाम जब प्रारंभ करता हूँ, भक्ति करना चाहता हूँ, उसमें मेरी मदद करिएगा। ऐसा आपको भगवान से प्रार्थना ज़रूर करनी है, रोज़ करिए या फिर एक दिन भी कर ली आपने और भक्ति करी तो फिर वही भगवान स्वीकार करते हैं। ठीक है, तो इस बात को लेकर निश्चिंत हो जाइए, क्योंकि भागवत में कथा भी है, अजामिल नाम की जो ब्राह्मण की कथा है, जो कि बहुत ज़्यादा पापी थे। अजामिल जो है ब्राह्मण थे, शादी भी हो गई थी, लेकिन पत्नी को छोड़कर वैश्या से शादी करने के बाद इतने बड़े बड़े कुकर्म किए और फिर जो है अंत समय में अपने बेटे को बुलाने के बहाने जो है नारायण नाम उनके मुख से निकल गया, जिसके बाद उन्होंने भगवत भक्ति भी की और उन्हें भगवत प्राप्ति हुई, यानी कि उन्हें विमान लेने आया, भगवान के पार्षद आए। ठीक है, तो भगवान ने माफ़ किया। मतलब बहुत बड़े बड़े बहुत बड़े बड़े लोगों की कथाएं जो है मिलती हैं। बिल्व मंगलाचार्य जी जो है आ, मतलब वैश्यागामी थे, कई लोग जो है मारकाट, वाल्मीकि जी जो पिछले जन्म में मतलब बहुत ज़्यादा हिंसा किया करते थे, जिन्होंने रामायण की रचना करी है, तो सबको माफ़ी भगवान ने दी है। तो जिस दिन से आपने पश्चाताप कर लिया, भगवान से ऐसी प्रार्थना कर ली और नाम जब प्रारंभ किया, ठीक है, भक्ति का मतलब होता है कि नाम जब प्रारंभ करना। देखिए, बुरी आदतें इतनी जल्दी नहीं छूटती हैं। अगर आप भगवान से ये प्रार्थना करते हैं कि अब लो नसानी, अब ना नसई हो, यानी कि अब तक मैंने बिगाड़ा लेकिन अब बिगाड़ नहीं करूँगा, अब बुरे काम नहीं करूँगा, तो फिर आप जो है ये निश्चिंत हो जाइए, भगवान आपको ज़रूर माफ़ करेंगे, ठीक है ना। लेकिन ये नहीं है कि बार बार गलती किया, कोई कहीं पे गया, आप खा के आए, फिर भगवान से सॉरी बोल दिया, तो फिर ये गलती नहीं माफ़ होती है। जब आप एक बार पूरी तरह से त्याग देते हैं, फिर ना करें तो भगवान आपको क्षमा करते हैं। साथ ही साथ नाम जप से आपको बल मिलता है, क्योंकि बुरी आदतें इतनी जल्दी नहीं छूट पाती हैं। कहीं रिश्तेदार ने खिला दिया, कहीं की जो है आ, मतलब अपना ही मन धोखा दे जाता है, मन पड़ गया, भटक गए, तो इसके लिए जो है नाम जप करने से आपको बल मिलता है। भगवान आपकी सहायता हर वक्त करते हैं। और जब आप नाम जप एक बार करने लगते हैं तो जब आप बुरे काम की तरफ जाएंगे भी ना, तो बहुत सारी रुकावटें पैदा करने लगते हैं। दिमाग में ऐसी प्रेरणा देते हैं कि ये गलत है, गलत है, और इतनी बाधाएं उत्पन्न कर देते हैं बुरे काम जब आप करने जाते हैं तो। तो लेकिन जब ये तब करते हैं जब आप नाम जप करते हैं। नाम जप कैसे करना है, जो नाम जप किनका करना है, जिनको भी आप इष्ट मानते हो या फिर जो भी नाम आपको प्यारा लगता हो भगवान का, जैसे कि राधा कृष्ण या फिर राधा वल्लभ, श्री हरिवंश या फिर सीताराम, लक्ष्मी नारायण, शिवाय नमः, शिव शिव शिव, ऐसे राम राम राम, जो भी आपको एक नाम आप चुन लीजिए, मतलब एक ही नाम चुनना है, ठीक है। और फिर उसी नाम का हमेशा नाम जप करते रहिए। नाम जप में नियम नहीं होते हैं। झाड़ू पोछा बर्तन करते समय अगर आप नहीं नहाए हैं ना, फिर भी नाम जप कर सकते हैं। चप्पल जूता पहने हैं, कहीं पे जो है आप ऑफिस में हैं, बस में हैं, तो नाम जप किया जा सकता है। नाम जप में नियम नहीं होते, लेकिन मंत्र जप में नियम होते हैं, ठीक है ना। जो मंत्र नमः लगा होता है, ओम लगा होता है, उसमें नियम होते हैं। तो नाम जप आप कर सकते हैं हर समय, लेकिन माला से भी जो है आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए, वरना यूं ही आप जो है मुंह से बोल करके नाम नहीं जप पाएंगे, क्योंकि मन ही नहीं लग पाता है। तो सबसे पहले एक तुलसी की माला लानी है। माला लाकर किसी भी मंदिर में जाके यूं ही भगवान को अर्पित करने की भावना करके घर में ला करके उससे आप नाम जप शुरू कर दीजिए। अगर कोई गुरु मिले, उनसे आपको माला या फिर कुछ नाम मिल जाए जिन संत को आप मानते हैं, तो बहुत ही अच्छी बात है। नहीं है तो फिर आप भगवान से प्रार्थना करके, भगवान मैं आपको गुरु मानता हूँ या मानती हूँ कह के जो है आप सीताराम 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 ऐसे जो है उस माला पे, तुलसी की माला पे भगवान विष्णु के नाम जप कर सकते हैं। दस मिनट बैठ के जब भी नहा लिया, शाम को कपड़े बदल कर स्वच्छ अवस्था में माला को छूना है, और जब माला नहीं छू रहे हैं तब जो है आप हर समय कर सकते हैं। तो इस तरह से अभ्यास होता है, इससे आपको बल मिलता है हर एक अच्छे काम को करने का। दूसरा है, दूसरा प्रश्न कि कंठी पहन सकते हैं या नहीं, लड्डू गोपाल की सेवा विराजमान कर सकते हैं या नहीं, तो ये दोनों चीज़ आप नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जब हम कंठी धारण करते हैं तो लहसुन प्याज का पूरी तरह से त्याग किया जाता है। साथ ही साथ जिन बर्तनों में कभी भी मांस रखा गया है या फिर मांस बनाया गया है, उस पूरी रसोई से, उन बर्तनों से ही भगवान को भोग नहीं लगाया जा सकता है। और फिर कंठी पहन के हम उन बर्तनों में खाएंगे तो ये उचित नहीं होता है, ठीक है। फिर इससे नाराज़गी मिलती है भगवान की। तो तामसिक भोजन का पूरी तरह से त्याग किया जाता है। अगर आप लड्डू गोपाल की सेवा विराजमान करना चाहते हैं तो उनको भोग लगाएंगे, भोजन का वैसे लगाना ही चाहिए, भोजन का ही। कई लोग जो है ड्राई फ्रूट्स या फिर जो है काजू किशमिश का लगाते हैं, वो अलग बात है, लेकिन भोजन का लगाना चाहिए।
भोजन का लगाने के लिए उस रसोई से ही नहीं लगेगा, अगर लगाना चाहेंगे तो पूरी रसोई पेंट करने के बाद गंगा जल छिड़क करके पूरे बर्तन, गैस, चूल्हा सब कुछ बदलना पड़ेगा, क्योंकि उन बर्तनों में भगवान का भोग अगर आप रखेंगे वे स्वीकार नहीं करेंगे। तो जब तक आप ये बर्तन, रसोई वगैरह नहीं बदल पा रहे हैं, मतलब रसोई को तो केवल पेंट ही करना है, तब तक आप केवल नाम जप करें। और कंठी भी आप देखिए इसलिए नहीं धारण कर सकते कि आपने घर में तो पहन ली, ठीक है, या फिर आपने बर्तन भी बदल लिए, लहसुन प्याज भी नहीं खा, लेकिन रिश्तेदारों के यहाँ जाएंगे तो उसी कटोरी से जो है दाल परोसी जाती है, उसी कटोरी को मांसाहार वाले भोजन में डाल देंगे, फिर आपको खिलाएंगे, तो क्या मतलब निकलेगा और पाप पड़ेगा, है ना। दूसरी चीज़ है कि लड्डू गोपाल की सेवा, वो घर में तो आएंगे ना आपके रिश्तेदार। मेरी एक दोस्त हैं जो खुद तो नहीं खाती, पति भी नहीं खाते, लेकिन रिश्तेदार जब आते तो उनको दूसरी थाली में परोसती हैं। तो लड़ाई झगड़ा होता है कि आप हमको दूसरी थाली में क्यों देते हो, क्योंकि वो मांसाहार करते हैं इसलिए उनको दूसरी थाली में देते हैं। इतना ज़्यादा पाप होता है कि स्पर्श तक जो है उन बर्तनों का नहीं होना चाहिए भगवान के लिए, है ना, वो तामसिक भोजन की श्रेणी में आ जाता है। तो इस वजह से कि आप घर में तो पहन लेंगे लेकिन कहीं जाएंगे तो उतारना पड़ेगा। और बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं कि लहसुन प्याज भी पूरी तरह से त्यागना पड़ेगा। तो जब आप इन नियमों को मानने के लिए बिल्कुल तत्पर हो जाएं, अपने को तैयार कर लें, तब जो है आपको लड्डू गोपाल की सेवा लेनी चाहिए, है ना। दूसरी चीज़ है कि तब तक आप जो है एक फ़ोटो ले आइए, फ़ोटो में अभ्यास करिए, क्योंकि लड्डू गोपाल की सेवा के लिए भी जो अष्टयाम सेवा होती है थोड़ा सा आसान नहीं है। सुबह उठ कर के जल्दी से पूजा करनी होती है, तो सुबह उठ कर के आप नाम जप करने की प्रैक्टिस करें, तो फिर जिससे कि सेवा का अभ्यास बनेगा आपका। आ, मतलब कि उनको उठाना होता है, फिर स्नान करके फिर एक बार तीन चार टाइम का भोजन, फिर सुलाना भी होता है। तो ये सब पहले आदत डालिए कि कैसे क्या करना होता है, सीखिए। और फिर जब नाम जप करते करते इतनी आपकी भक्ति बढ़ जाएगी ना, इतना चमत्कार होगा आपके जीवन में कि खुद ही भगवान आपके घर आएंगे, या तो उपहार के माध्यम से कहीं चमत्कार आप खुद ही जानेंगे कि कैसे भगवान चमत्कार की। जब मन में व्याकुलता होनी चाहिए, इतनी प्रार्थना कि अब मैं सेवा के बिना नहीं जी सकती, अब मैं चाहे पाप पड़े चाहे पुण्य, तो मैं नहीं जी सकती, ऐसा मतलब रोएंगे जब आप भगवान के सामने। और नाम जब सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो भगवान कृपा करेंगे और किसी न किसी प्रकार से आपकी ऐसी व्यवस्था बन ही जाएंगी कि आप रसोई बदल पाएंगे, आप जो है ये बर्तनों को जो है किसी को आधे दाम में बेच सकते हैं। धीरे धीरे पैसे की व्यवस्था भगवान करवाएंगे, धीरे धीरे आप बदल सकते हैं। जब ये सारी चीज़ें बदल जाएँ तब आप जो है सेवा विराजमान कर सकते हैं। तो ये सारी व्यवस्थाएँ भगवान के ऊपर ही हैं और वो मदद करते हैं, यकीन मानिए। बस नाम जप करना बिल्कुल मत छोड़िएगा। और रही बात रिश्तेदारों से निपटा कैसे जाए, वो ताने देते हैं, तो जब भी आप उनके घर जाएँ तो आप एक उनको बहाना बना सकते हैं, झूठ बोल सकते हैं, ताकि जो है रिश्तेदार भी मतलब विरोध ना करें, क्योंकि अभी परिवार में तो रहना ही इतनी जल्दी नहीं छोड़ सकते। तो उनको बोलिए कि हमको एक बार जो है बहुत ज़्यादा उल्टियाँ आई थी, बहुत ज़्यादा मैं बीमार हो गया था मांस खाने के बाद या फिर ये खाने के बाद, तो तब से जो है डॉक्टर ने भी मना किया कि अब नहीं पचता है तो ये खाओगे तो बहुत ज़्यादा बीमारी हो जाएगी, या फिर तो तब ये बोल दीजिए, पति ऐसा बोल सकते हैं, पत्नी बोल दें कि जब से पति ऐसे थोड़ा सा बीमार हो गए थे मांस खाने के बाद, तब से हम लोगों का भी मन नहीं पड़ता है और पता नहीं शायद कुछ बिगाड़ हो गया, ऐसा लगता है कि कहीं भगवान का श्राप तो नहीं लग गया, मतलब क्योंकि भगवान की पूजा तो करते ही हैं और साथ ही मांस खाते हैं, हैं, खा लेते हैं अगर कभी गलती से, तो ऐसा शायद हो गया मुझे लगता है, तो इसलिए नहीं खाना चाहिए। मतलब झूठ अगर एक अच्छे काम को करने के लिए तो भगवान भी समझेंगे, है ना। वैसे झूठ बोलना पूरी तरह से तो सही नहीं है, लेकिन जब तक आप परिवार का विरोध मतलब सहन नहीं कर पा रहे तब तक आप ये बोल सकते हैं कि डॉक्टर ने ही मना किया है और अगर खाऊंगा तो बीमार हो जाऊंगा, यहीं पास मैं बीमारी नहीं सह सकता, ऐसा कुछ आप बोल सकते हैं। दूसरी चीज़ है कि या फिर आप परिवार का मोह ही छोड़ दीजिए। देखिए हम परिवार को क्यों नहीं छोड़ पाते हैं, सोचते हैं कि कहीं मुसीबत में काम आएंगे या फिर निमंत्रण में हमें नहीं बुलाएंगे या फिर जो हमारे घर नहीं आएंगे तो हम लोग क्या करेंगे। देखिए जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होता है। मुसीबत में कोई काम नहीं आता, कोई काम नहीं आता। आप शायद ना अंदाज़ा लगाए हों, लेकिन मैंने लगाया है कि कभी अगर हम किसी से ये भरोसा रखते हैं कि उसके पास गाड़ी है, कभी तो आएगा, गाड़ी हमारे काम आएगी, तो एंड टाइम में उसकी गाड़ी ही बिगड़ जाएगी या फिर गाड़ी कहीं फंक्शन में चली गई या फिर कोई पैसा देने वाला कि ये तो पैसा ज़रूर देगा कर्जा हमें, लेकिन उसी के यहाँ कोई समस्या आ जाएगी या फिर वो देगा नहीं या फिर बहाना। तो जिसका हम भरोसा करते हैं वो एंड टाइम पर हमारा काम नहीं देते हैं साथ। तो आप भगवान का केवल भरोसा रखिए, ये परिवार वाले कुछ नहीं बिगाड़ सकते। जो आपके भाग्य में है ना वो मिलकर मिलकर ही रहेगा। कोई भी समस्या आए, भगवान स्वयं लोगों की मदद करने आए हैं। एक जो भक्त थे उनका कोई नहीं था, तो उनकी लंगोटी धोने, मतलब उनको दस्त लगती थी उनके भक्त को, माधव दास जी, उनकी लंगोटी धोने स्वयं भगवान श्री कृष्ण आए। उनकी लंगोटी जो आ, मतलब दस्त वाली, तो क्योंकि उनके कोई नहीं था। तो इस तरह से भगवान स्वयं एक भक्त के साथ चक्की पीसने आए, चक्की में आटा डालते थे, क्योंकि उनकी मदद के लिए कोई नहीं था। इसकी मदद के लिए कोई नहीं होता, उसकी मदद करने के लिए स्वयं भगवान आते हैं। इस बात को लेकर निश्चिंत रहिए और नाम जप ज़रूर करिए। बिना नाम जप के आप कोई भक्ति कोई चीज़ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो नाम जप कैसे बढ़ाया जा सकता है, कैसे मन लगाया जा सकता है, क्या कैसे विधि की कई वीडियो देती रहती हूँ। तो एक बार चैनल पर आकर के प्लेलिस्ट में देखिएगा ज़रूर, और आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।